ये सब झूठे आप लोग टेंशन ले लेते हैं कि लड़ गया वो लड़ गया, अरे सब एक ही, कैसे नेतवा सब एक है। <laughs> अब देखा तो कोनो पार्टी के रहे जब भोज होगा तो सब एक में बैठाएगा हैं, और कब केने चल जाएगा।
हाँ।
आज गरियावा था और कल है वह पटिया में पता चला कि बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, देखिए रहे हैं पहले सब क्या क्या बोलते थे।
<laughs> pawan singh जी भी चुनाव लड़ने वाले हैं, बहुत दिन से चर्चा का विषय बना है कि pawan singh जी भी चुनाव लड़ने वाले हैं आरा सीट से।
आवाज
तो pawan singh को यदि टिकट मिलता है तो gunjan singh सपोर्ट करेंगे pawan singh को, और gunjan singh को सपोर्ट, अ, गं-, gunjan singh को टिकट मिलता है तो pawan singh सपोर्ट करेंगे। ये दोनों भी एक हो चुकी है। कितना अच्छा लग रहा है कि भोजपुरी परिवार हमारा एक हो चुका है, थोड़ा सा भी विवाद नहीं हो रहा है, बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है एकदम।
हाँ।
ये तो बहुत पहले हो जाता, इतना विवाद नहीं होता। और इसमें सबसे ज़्यादा परेशान कोई हुआ है तो आम पब्लिक हुआ है, जो gunjan singh ही अबरी चाहिए। तो ये बहुत सौभाग्य की बात है मेरे लिए कि मुझसे इतना प्यार करते हैं सब लोग, चाहे महिला लोग हों चाहे बूढ़ बुजुर्ग हों, के सब लोग मुझसे बहुत प्यार करते हैं गाने के माध्यम से। बाकी हम इतना सेवा।
तो भैया स्वागत है आप सभी का पब्लिक एंटरटेनमेंट में। मैं आप सबका दोस्त प्रियांशु सिंह, और अभी हमारे साथ मौजूद है भोजपुरी इंडस्ट्री के superstar mega star gunjan singh ji. और मैं gunjan singh से आज बहुत ही बात, बहुत ही ज़्यादा बात पे चर्चा करूंगा, क्योंकि अभी भैया अभिनेता तो हैं ही, बहुत जल्द नेता भी बनने वाले हैं और नवादा के हॉट सीट पे हमारे गुंजन भैया चुनाव भी लड़ने वाले हैं। तो पहले तो स्वागत है आपका पब्लिक एंटरटेनमेंट में, कैसे हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद भाई। और पब्लिक एंटरटेनमेंट देखे वाला तमाम दर्शक के हम gunjan singh पैर छू के प्रणाम करतनी, गोड़ लगाता है।
तब अभिनेता से नेता कैसा फील कर रहे हैं अभी आप?
बहुत अच्छा लग रहा है, सेवा करने का मौका मिल रहा है और सेवा करने के व्यू से हम जा भी रहे हैं।
हम्म।
तभी तो पूरे नवादा लोकसभा की जो जनता है मुझ पर विश्वास कर रहे हैं, मुझे अपना बेटा मान करके, नवादा का बेटा नवादा का नेता, ये जो नारा लग रहा है उस नारा के हिसाब से मुझे चुन रहे हैं, मुझ पे विश्वास कर रहे हैं कि गुंजन आएगा तो अपना बेटा बनकर काम करेगा। और मैं चाहता भी हूँ कि नेता बनकर नहीं बेटा बनकर काम करूँ और नवादा का विकास करूँ, जो सत्तर वर्षों में नहीं हुआ वो पाँच साल में करने का कोशिश करेंगे।
अच्छा भैया, अ, बहुत सारे लोगों का मैंने इंटरव्यू वहाँ का देखा, पब्लिक ओपिनियन देखा, सारे लोग बस एक ही चीज़ कह रहे हैं, नवादा में नवादा का बेटा चाहिए, बस gunjan singh चाहिए। तो कितना अच्छा लगता है जब gunjan singh का नाम हमेशा नवादा में बहुत चर्चा का विषय बना हुआ है, तो कितना अच्छा लगता है। जो लोग, बहुत सारे लोग दस साल में बीस साल में नहीं कर पाए, वो gunjan singh मात्र पाँच से छः महीना में वो चर्चा का विषय बन चुके हैं gunjan singh.
ये तो बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है मतलब इतना अच्छा लगता है सुन करके कि चाहे चिराग पासवान भैया का रैली रहे या कहीं भी कोई इंटरव्यू हो तो लोग जो हैं युवा शक्ति खास करके वो लोग कह रहे हैं कि एकदम gunjan singh ही अबरी चाहिए। तो ये बहुत सौभाग्य की बात है मेरे लिए कि मुझसे इतना प्यार करते हैं सब लोग, चाहे महिला लोग हों चाहे बूढ़ बुजुर्ग हों के, सब लोग मुझसे बहुत प्यार करते हैं गाने के माध्यम से। बाकी हम इतना सेवा का भाव रखते हैं, चाहे क्षेत्र में कुछ भी हो, कोई घटना हो तो हम जाते भी हैं, जितना हो सकता है आर्थिक मदद भी करते हैं। और दिल से मेरा तो जो अंदर है बाहर है, कुछ ऐसा है नहीं, बनावटी बात हम करते नहीं और हम सेवा करना चाहते नहीं। तो फिल्मी दुनिया तो इतना बड़ा स-, ये सागर है, इतना मज़ेदार दुनिया है ये, इसके बावजूद हम उ-, वहाँ नेतागिरी में जा रहे हैं तो कुछ सोच कर ही जा रहे हैं कि कुछ भला कर सके। जो हम देख रहे हैं नवादा में नहीं हो पा रहा है उसको हम देख ही रहे हैं सिर्फ, उसको हम जब मेरे पास फंड आएगा, मेरे पास पावर आएगा और उस जैसे हम संसद भवन में जाएंगे नहीं तो हम नवादा के लिए आवाज़ क्या उठाएंगे, जाएंगे तो ज़रूर आवाज़ उठाएंगे और जितना हो सकता है उतना काम करेंगे।
अच्छा भैया, वहाँ के सांसद साहब जो चंदन सिंह जी हैं, उन पे बहुत सारा गंभीर आरोप लग रहा है कि वो, अ, संसदीय क्षेत्र में आते नहीं हैं, वहाँ पे लोगों का बात सुनते नहीं हैं और विकास तो किया ही नहीं है, वहाँ के लोगों का कहना है। क्या gunjan singh वाकिफ रखते हैं इन बातों पे?
देखिए, खास करके और कौन क्या किया है, हम तो ये जनता के रूप में देखते हैं, हम अपने आप को भी, और प्लस वहाँ के लोग तो बोल ही रहे ये बात को, हम क्या कहेंगे, हम नहीं भी कहेंगे तो वहाँ के लोग बोल रहे हैं। आप देख ही रहे होंगे, इंटरव्यू हो चाहे क्षेत्र में क्या विकास हुआ है इस सत्तर वर्षों में, ये तो देखा ही जा रहा है। तो लोग वहाँ के बहुत आक्रोशित हैं, लोग बहुत दुखित हैं। करना चाहिए था, अगर पाँच साल का मौका जिसे भी मिले अपने क्षेत्र में इतना काम कर दे कि अगला पाँच साल उसका सेफ हो जाए, लोग कहे कि ना ना वह चाहिए। हाँ।
अच्छा, gunjan singh यदि सांसद बनते हैं तो क्या विकास करेंगे नवादा के लिए? क्योंकि बहुत सारे नेता बोलते तो बहुत हैं चुनाव के पहले, लेकिन करते बहुत कम कुछ है। क्या gunjan singh जी सच में नवादा का विकास करेंगे?
एकदम इसी के लिए तो हम जा ही रहे हैं। और अपना घर है मेरा, घर के लिए हर कोई बढ़िया सोचता है, और बाहर के लोग कुछ आए तो उनको क्या पता घर के बारे में कि वहाँ रहना थोड़ी है। जो रहता है वो अपना सोचता है ना कि ये, ये स्टूडियो है, इसमें हम कैसे रहें भाई, कैसे पानी चू जाएगा तो उसका देखभाल खुद करेगा, और इसमें रहबे नहीं करेगा कोई तो चूहे चाहे कुछ होए, बाहर वाला क्या मतलब है। तो बहुत शिकायत है, बहुत दुखित हैं लोग। हम लोग रहेंगे तो सबसे पहला काम रोड का काम कराएंगे। नवादा शहर का जो रोड है, इतना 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 ठेहुना भर कादो पानी है शहर में, जहाँ की पूरे लोकसभा की जनता वहाँ पहुँचती है, उसको ठीक करने का काम करेंगे। ये क्या कहते हैं, स्वास्थ्य में हॉस्पिटल, केंद्रीय विद्यालय नहीं है, और ये नहीं है, क्या कहते हैं, मेडिकल कॉलेज नहीं है। बहुत सारी दिक्कतें हैं, परेशानियाँ हैं, उसको दूर करने का कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो हम उनके बीच में रहेंगे और रहेंगे तो हर चीज़ ऐसी दूर हो जाएगा। किसी को लिखवाना रहेगा तनी मनी, साइन करवाना है तो कहाँ सांसद महोदय के ढूँढने जाएँगे। हम लोग को तो चलो घरे पहुँच जाएँगे, बगले में भवनपुर है, चाहे नवादा में ही रहेंगे तो वहाँ हम लोग सोचे ही हैं कि नवादा में रहकर ही काम करेंगे। शूट
मतलब जीतने के बाद gunjan singh Nawada में ही जो भी करना हो वो करेंगे, चाहे वो एक्टिंग हो चाहे वो राजनीतिक राजनीतिक पार्टी का जो भी चीज़ हो।
हाँ, वहीं पे शूटिंग भी होगा और वहीं पे ये भी होगा, ये समस्या सबका सुना जाएगा, जनता दरबार लगेगा, एकदम हर लोग से मिलेंगे। कोई ये नहीं है कि वीआईपी पर्सन का ही एंट्री होगा मेरे पास। आज भी हमारे पास जो है कोई भी आता है तो उससे हम मिलते हैं, दिल से जो आता है, चाहे जिस भाव से आए, मैं सबसे मिलता हूँ। और वहाँ रहेंगे तो वहाँ का समस्या तो सुनना है, क्योंकि हमने बनाया है, इसके लिए काम करना है।
अभी gunjan singh जी बहुत एक्टिव दिख रहे हैं अपने क्षेत्र में, जहाँ भी देखो, जहाँ भी घटनाएँ हो रही हैं वहाँ gunjan singh पह-, सबसे पहले जा रहे हैं, वहाँ पे लोग को आर्थिक मदद भी कर रहे हैं। तो ये जो चीज़ चुनाव के पहले किया जा रहा है, चुनाव जीतने के बाद gunjan singh जब चुनाव जीतेंगे और सांसद का जब आप पे मुहर लग जाएगा तो यही gunjan singh जैसे आज हैं वैसे कल भी रहेंगे।
यही रहेगा, इससे कहीं ज़्यादा ही होगा। अभी देखिए कि नवादा लोकसभा से हम चुनाव लड़ना चाहते हैं, हम नालंदा में भी जाकर मदद करते हैं। हाल में जियर गांव गए थे, नालंदा में पड़ता है। चाहे बिहार में बाढ़ आया था पटना में, तो पटना में हमारा क्या ज़रूरत रहे, ये तो एक इंसानियत के नाते वृद्धाश्रम खुला है पटना में, यहाँ जाते हैं, जो होता है आर्थिक मदद भी करते हैं और मिलते जुलते हैं उन गार्जियनों से। प्लस कोरोना में इतना मदद किए, तो हमेशा पूरे बिहार में मुझे लगता है कि हम काम करना चाहेंगे। और नवादा तो अपना घर है, वहाँ का हम सांसद रहेंगे तो वहाँ के लिए तो 24 घंटा जिएंगे मरेंगे।
अच्छा, भोजपुरी के दो कलाकार जैसे कि आप हो गए और pawan singh जी हो गए, कहने में आया जा रहा है कि आप भी चुनाव लड़ रहे हैं और pawan singh जी भी चुनाव लड़ रहे हैं, तो क्या gunjan singh किस पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं इसका भी अभी तक खुलासा नहीं हुआ है। तो क्या gunjan singh बताना चाहेंगे किस पार्टी से चुनाव लड़ना चाहेंगे?
अभी बातचीत चल रही है, कुछ क्लियरेशन नहीं हुआ है, लेकिन हो ही जाएगा, महादेव की कृपा है और जनता जनार्दन का आशीर्वाद है।
अच्छा।
तो जैसे क्लियर होगा तो फिर रूबरू होंगे हम लोग और फिर इसको बताएंगे।
अच्छा, pawan singh जी भी चुनाव लड़ने वाले हैं, बहुत दिन से चर्चा का विषय बना है कि pawan singh जी भी चुनाव लड़ने वाले हैं आरा सीट से। तो pawan singh को यदि टिकट मिलता है तो gunjan singh सपोर्ट करेंगे pawan singh को, और gunjan singh को सपोर्ट, अ, गं-, gunjan singh को टिकट मिलता है तो pawan singh सपोर्ट करेंगे। ये दोनों भाई हमेशा से चर्चा का विषय बने रहते हैं, हमेशा देखा जाता है एक साथ। तो ये दो भाई जब चुनाव लड़ेंगे तो कैसे प्रक्रिया बनेगी?
हाँ, ये तो ज़ाहिर सी बात है कि हम लोग अगर एक पार्टी में रहेंगे तभी वो मुझे भी समर्थन कर सकेंगे और हम उन्हें भी समर्थन कर सकेंगे, क्योंकि पार्टी का जब बात आ जाएगा तो एक पार्टी में रहेंगे तो आप सबको आना पड़ेगा और उनको तो आना ही आना है, है ना। तो अभी तो सब हम लोग सब भाई हैं, सबको मिलजुल कर सबके चुनाव, जो चुनाव लड़े उसका हम लोग समर्थन करेंगे और कलाकार के नाते सहयोग करना भी चाहिए सबको।
अब थोड़ा सा हम भोजपुरी इंडस्ट्री पे आएँगे। हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री एक हो चुकी है, कितना अच्छा लग रहा है कि भोजपुरी परिवार हमारा एक हो चुका है, थोड़ा सा भी विवाद नहीं हो रहा है, बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ।
एकदम। ये तो बहुत पहले हो जाता, इतना विवाद नहीं होता। और इसमें सबसे ज़्यादा परेशान कोई हुआ है तो आम पब्लिक हुआ है, जो श्रोता है, जो गाना सुनता है, उसके मन में ये भेदभाव आ गया, इतना परेशान हो गया, ये सब नहीं होना चाहिए था।
हम्म।
और आज एक हो गए हैं तो बड़ी खुशी हो रहा है कि सब लोग के मन में ये भाव ख़त्म हो गया। और मैं आज कह भी देना चाहता हूँ कि आप लोग कोई कलाकार कलाकार में ये सब लड़े बड़े, आप लोग ये सब फेरा में मत पड़िए, आप लोग सिर्फ गाना सुनिए, ये सब कुछ नहीं है। लड़ाई पढ़ाई हम लोग में होता ही नहीं है, ये सब कुछ है ही नहीं। ये सब झूठे आप लोग टेंशन ले लेते हैं कि लड़ गया वो लड़ गया, अरे सब एक ही, कैसे नेतवा सब एक है। <laughs> अब देखा तो कोनो पार्टी के रहे, जब भोज होगा तो सब एक में बैठाएगा है।
हाँ।
और कब कहने चल जाएगा, आज गरियावा था और कल है वह पटिया में पता चला कि बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, देखिए रहे हैं। पहले सब क्या क्या बोलते थे, और आज सब क्या क्या हो गया, कल फिर चल जाएँगे इधर से उधर तो क्या क्या होने लगेगा।
<laughs>
ये सब पर ध्यान नहीं देना, अपना अपने आप पर ध्यान दीजिए और गाना अच्छा लगता है जिसका उसका सुनिए, सबका सुनिए।
तो gunjan singh जी हमारे साथ थे और gunjan singh का बस एक ही कहना है कि भैया नवा, ये gunjan singh का तो एक ही कहना है कि भैया भोजपुरी एक रहे और हम सब भोजपुरी के बेटा हैं, तो भोजपुरी को एक करें और भोजपुरी को बड़ा दिखाएँ। और एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि नवादा सीट से हमारे गुंजन भैया आ रहे हैं, तो गुंजन भैया को सपोर्ट करना है। gunjan singh एक बहुत ही अच्छे अभिनेता के साथ साथ नेता भी बनेंगे, इसलिए मैं ऐसा डंके की चोट पे कह रहा हूँ, क्योंकि ये बोलते कम है, काम ज़्यादा करते हैं। ये आप सबने भी देखा होगा, विवाद में नहीं रहते हैं, ये, ये काम पे ज़्यादा फोकस करते हैं। तो ये थे हमारे साथ gunjan singh जी, हमारे बड़े भैया। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोजपुरी।